कैसे हैं आप सभी लोग, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel study with yogesh में। क्योंकि पासा आपका एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है रिजनिंग का आपके कनिष्ठ_सहायक के लिए स्पेशली, क्योंकि मुझे तो लग रहा है कि शायद इस बार एक क्वेश्चन पासा से रहे, आपका डाइस वाला चैप्टर आपका आ सकता है। और एक नंबर की कीमत आप जानते हैं बच्चों, एक एक नंबर कितना वैल्यूएबल है। अगर सात नंबर की रीजनिंग आती है, एक नंबर अगर पासा से बन जाएगा तो आपका काम बहुत आसान हो जाएगा, ठीक है, यानी चीज़ें अपने आप बहुत ईजी हो जाएंगी। और ये टॉपिक आपका आर ओ ARO में क्योंकि सिलेबस में चीज़ें दी गई हैं, वहाँ भी आपका काम आने वाला है, ठीक है। आप देखना रीजनिंग में मैंने कैलेंडर कराया हुआ है, डायरेक्शन वाला करा दिया है, रक्त संबंध के कुछ क्वेश्चन मैंने कराए हैं आपको। इसके अलावा दो तीन टॉपिक शायद और करा रखे, त्रिभुज गणना वाला, जैसे अभी ये पटवारी के एग्जाम आया था, बहुत बेसिक आया था वो त्रिभुज गणना वाला, ठीक है, वो भी मैंने कराया हुआ था आपको। तो ये जो चीजें हैं बहुत इजीली आप लोग कर पाएंगे अगर आप इसको आज ही एंड करते हैं, आज ही समझ जाएं तो हमारा काम हो जाएगा, ठीक है। अब देखना इसमें ज्यादा फालतू की चीजें मैं बताऊंगा नहीं, इसमें क्वेश्चन कितने टाइप से आ सकते हैं वो बताऊंगा, ठीक है। देखो बेसिकली बच्चों पासा जो होता है वो तीन टाइप के होते हैं। कितने प्रकार के होते हैं? तीन प्रकार से इससे क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है, तीन प्रकार से बनते हैं। एक पासा होता है बच्चों मानक पासा। क्या होता है? एक मानक पासा। हमारे तीन प्रकार के तीन प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं इसमें, ऐसे लिख दो, तीन प्रकार के प्रश्न इससे पूछे जाते हैं, ध्यान रखना। एक को बोलते हैं मानक पासा, ठीक है, पहले समझना है, इसी से क्वेश्चन बन जाएगा। देखो मानक पासा डाइस, ठीक है। दूसरे को दूसरे को बोलते हैं तो साधारण पासा, साधारण पासा। और तीसरे को बोलते हैं अपने आप को ओपन पासा, खुला पासा, यानी O P E N open लिख दो, ओपन डाइस या ओपन जो भी लिखते हो, ओपन डाइस लिखते हो, खुला पासा, ठीक है। ये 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 प्रश्न इन इनसे पूछे जाते हैं, ये बता रहा हूं, ठीक है। अब सबसे पहले आपको एक चीज पता होनी चाहिए कि स्टैंडर्ड यानी मानक पासा क्या होता है। मानक पासा एक ऐसा पासा होता है बच्चों जिसके दो विपरीत सतह, यानी जो दो विपरीत फलक होंगे, जैसे पासा देखा आपने डाइस, एक के पीछे क्या है, दो के पीछे क्या है, तीन के पीछे, तो हमेशा याद रखना मानक पासा का जो बेसिक कॉन्सेप्ट है बच्चों, दो विपरीत सतह के अंकों का योग सदैव सात होगा, ठीक है। इसका बहुत स्टैंडर्ड कॉन्सेप्ट है, लिखो दो विपरीत सतह, अपोजिट जो डायमेंशन होंगे, ठीक है, विपरीत सतह, दो विपरीत सतह का योग सात का यू, यही पॉइंट इसका पकड़ना है तो आपको पता चल जाएगा कि आपका कौन सा पासा है। इस सदैव क्या लिखोगे, सात लिखोगे, ठीक है। इसका ये यही कॉन्सेप्ट पकड़ना है कि दो विपरीत सतह का योग सदैव सात होगा और निकटवर्ती दो सतह का योग कभी भी सात नहीं हो सकता है, ठीक है। अभी बताता हूं, देखो ऐसे ही लिखो, इसमें निकटवर्ती, निकट के लिखो, निकटवर्ती दो सतह का योग सात नहीं, दो सतह का योग सात नहीं, बस इतना ही आपको पता करना है, आपको पता चल जाएगा कि कौन सा मानक पासा है कौन सा नहीं है। अब देखो ये मैं क्या कहना चाह रहा हूं, जैसे आपने कोई डाइस देखी, कोई पासा देखा, ठीक है। अब पासा, अब देखो मैं इसका जो मानक पासा बना रहा हूं इसका कॉन्सेप्ट मैं इधर बता रहा हूं, ठीक है। इसको साधारण पासा के अंदर मत लिखना, फिर जब ये पूरा समझाऊंगा फिर साधारण। देखो अब मैंने मानक पासा जब बताया आपको, इसका क्या मतलब है। देखिए जैसे मैंने सपोज कोई एक डाइस बनाई बच्चों, क्या बनाई, कोई एक डाइस बनाई, ठीक है, यानी एक पासा बना दिया। अब जैसा भी बन रहा है, ठीक है, उल्टा सुल्टा सीधा आपको तो समझने से मतलब है, जैसा भी बनेगा। सपोज ये एक अपने आप में क्या होगी, डाइस होगी, ठीक। अब सपोज मैंने क्या कहा, निकट विपरीत सतह का योग सदैव सात होता है, यानी अगर मैंने ऐसा लिख दिया, दो यहां लिख दिया, यहां पांच लिख दिया और यहां तीन लिख दिया, तो इसका यह मतलब होगा बच्चों कि ये क्या है, अपने आप में मानक पासा नहीं है। क्यों? क्योंकि निकटवर्ती सतह का योग सात नहीं हो सकता, ये भी लिखा है। यानी देखो पांच और दो जोड़ोगे तो सात आ जाएगा, तो इसका मतलब है कहीं ना कहीं ये अपने आप में मानक पासा नहीं है। तो हम मुझे इसको इरेज करके मैंने सपोज यहां एक लिख दिया। अब देखो क्या, सबसे पहले आप देखो निकटवर्ती सतह का योग कोई सात हो रहा, पांच और तीन आठ, पांच और एक छह, तीन और एक चार, तो इसका मतलब निकटवर्ती सतह का योग इसका सात नहीं है। अगर आपसे कोई क्वेश्चन कभी ये दे दे, ऐसा डिवाइस दे दे और कहे कि इसमें पांच के विपरीत क्या होगा, अगर क्वेश्चन पूछे यदि दिया गया ने निम्नलिखित चित्र यदि मानक पासा है, क्वेश्चन पूछेगा यदि दिया गया चित्र एक मानक पासा है तो आप बताइए पांच के विपरीत क्या होगा। तो आपने सीधे दिमाग लगाया कि यार इसने ये कहा है कि एक मानक पासा है और सर ने बताया था मानक पासा में हमेशा विपरीत सतह का योग सात होता है, तो एक के विपरीत कहीं ना कहीं क्या होगा, एक के विपरीत छह होगा, क्योंकि सर ने बताया था आपको क्या होता है मानक पासा में सात होता है। तीन के विपरीत हमेशा चार होगा, क्योंकि अगर उसने पहले ही कह दिया मानक पासा है तो सात होगा, और पांच के विपरीत हमेशा क्या होगा, दो होगा। ये कॉन्सेप्ट किस चीज का है बच्चों, अपने आप में मानक पासा। तो मानक पासा का योग मतलब ही यही है कि उसके दो विपरीत सतह का योग क्या होगा, सात होगा, और निकटवर्ती दो सतह का योग कभी भी सात नहीं हो सकता। इसको आप लोग ध्यान में रखोगे, ठीक है। तो स्टैंडर्ड पासा क्या होता है, मानक पासा समझ गए ना। मानक पासा का मतलब है बच्चों सीधा सीधा क्या है, निकटवर्ती जो सतह है उसकी अपने आप में कौन सी सतह, निकटवर्ती वो कभी भी सात नहीं हो सकती, और अपने आप में जो उसकी दूर वाली सतह है उसका योग मतलब अपोजिट सतह है उसका योग हमेशा क्या होगा बच्चों, सात होगा। इसको आप लोग ध्यान में रखोगे, ठीक है। जैसे ये मैंने बना दिया तो मैं यहां जो भी लिखूं बगल में अगर अगल बगल मेरा साथ नहीं आ रहा तो अपोजिट अगर साथ आ रहा तो वो क्या होगा, एक प्रकार के मानक पासा होगा, ठीक है। क्वेश्चन अभी कैसे आते हैं मैं बताता हूं, ठीक। दूसरा होता है बच्चों साधारण पासा, जस्ट इसका एंटी हो जाएगा। इसमें क्या होगा, विपरीत सतह का योग सदैव सात होता है, तो विपरीत सतह का योग सात नहीं होगा। लिखो विपरीत सतह का योग सात नहीं, इसका उल्टा, ठीक है, विपरीत सतह का योग सात नहीं, ठीक है, साथ नहीं होगा कभी भी। जो विपरीत सतह है उनका योग कभी भी साथ नहीं होगा, ध्यान रखना। और इसके अलावा निकटवर्ती सतह के अंक का योग साथ हो सकता है, यानी जो अगल बगल है वो साथ हो सकता है। लिखो निकटवर्ती का योग साथ हो सकता है, निकटवर्ती सतह का योग साथ हो सकता है, योग सात हो सकता है, लिखो, ठीक है, हो सकता है। यानी अगर आपको कोई डिवाइस दी गई, कोई डाइस दी गई है और उसमें यह कहेगा कि निम्नलिखित में से कौन सा एक मानक पासा है या कौन सा एक साधारण पासा है, तो आप पहचान जाओगे। अगर आपको चार डाइस दे रखी है और कहेगा निम्नलिखित में से अपने आप में कौन सा एक मानक पासा है, तो आप पहचान पाओगे नहीं, नहीं पहचान पाओगे। इसमें क्या होगा, इसमें आप इजीली पहचान लोगे। अगर किन्हीं दो बगल वाले का योग सात आ रहा तो अपने आप में साधारण पासा है, अन्यथा वो क्या है, मानक पासा। और साधारण पासा में एक और विशेषता होती है बच्चों, इसके अलावा साधारण पासा में एक डिफरेंस, अगर किसी पासा में जो सतह होते हैं, जो उसकी सरफेस होती है, उसमें कोई चिन्ह या अक्षर दिखा रखा है, जैसे उसने ए बी सी डी लिख दिया, क ख ग घ लिख दिया, अंक नहीं लिख रखे हैं, या कोई हैच का चिन्ह बना दिया, स्टार बना दिया, वो सब के सब क्या होंगे, साधारण पासा। ठीक है, लिखो यदि साधारण इसमें चिन्ह कोई साइन, ठीक है, ऑब्लिक अक्षर भी सतह पर दिखाई जाती हैं, ठीक है, सतह पर हो सकती हैं, लिखो सतह पर हो सकती हैं। अब रीजनिंग है, रीजनिंग का मतलब तर्क शक्ति है। सपोज आपसे ऐसे क्वेश्चन पूछ दिया, देखो बाई चांस अगर आपसे क्वेश्चन पूछ दिया, उसने तीन चार अपने आप में क्या बना दिए, पासे की सतह बना दी, यानी कोई भी तीन चार पासे की सतह बना दी और आपसे एक जैसे एक सतह उसने ये बनाई, ठीक है, एक ये बना दी, इसी प्रकार से एक दूसरी सतह उसने बना दी इस प्रकार से, ठीक है, इस टाइप से भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, ध्यान रखना। एक ये बना दी उसने, एक तीसरी बना दी उसने इसी तरीके से तीसरी, और ऐसी एक चौथी बना दी, ठीक है, छोटा बना देता हूं मैं क्योंकि स्पेस नहीं है वहां पे। ये सपोज ये चार सतह बना दी। अब उसने क्या किया, यहाँ कुछ भी लिख दिया रैंडमली, यहाँ उसने दो तीन पांच लिख दिया, यहाँ एक छह चार लिख दिया, यहाँ तीन चार और पांच लिख दिया, और यहाँ उसने क्या कर दिया, ए बी और सी लिख दिया ये। तो इसका मतलब है जहां पर ए बी सी चिन्ह या अक्षर का प्रयोग किया गया है वो भी अपने आप में कौन सा पासा हो सकता है, साधारण पासा हो सकता है, ठीक है। तो आप समझ गए ना, दो विपरीत सतह का योग सात होगा तो कौन सा पासा होगा, विपरीत सतह का योग सदैव सात होगा तो साधारण होगा, और बगल वालों का सात नहीं है तो वो भी मानक, सॉरी मानक होगा, ठीक है। और साधारण में क्या होगा, विपरीत का योग सात नहीं आएगा और निकटवर्ती का योग। अब आप तुरंत जोड़ दोगे अगर आपको पासे दे रखे हैं। अब बताओ, अब एक नॉर्मल ये पासा, ये कैसा पासा हो सकता है, देखो पांच और तीन आठ, तीन और दो पांच, पांच और दो सात, ये बगल वालों का सात आ रहा है तो निकटवर्ती सतह का योग सात हो सकता है, तो ये अपने आप में साधारण पासा है, ठीक है। इसका देखो छह एक है सात यहीं पे आ गया, ये भी साधारण पासा है। चार और तीन सात, ये भी अपने आप में साधारण पासा है, और ये कितना है, ये भी साधारण पासा है, ये सब के सब साधारण पासा है। और हाँ, अगर मैंने इसकी जगह एक लिख दिया होता, किसकी जगह एक, तो ये अपने आप में साधारण पासा नहीं था, ये अपने आप में मानक हो सकता है। और अगर आपसे कभी क्वेश्चन पूछे निम्नलिखित में से दिया गया पासा जो है ये वाला पासा, ये मानक पासा है कहेगा, तो इसके बाद तीन के विपरीत कौन सा है, तो हमेशा याद रखना जब कभी भी मानक पासा होगा, मानक पासा, तो उसमें विपरीत सतह का योग सात होता है। तो तीन के पीछे इसमें कौन सा होगा, चार होगा। एक के पीछे कौन सा होगा, छह होगा। पांच के पीछे क्या होगा, दो होगा। तो अगर आपसे क्वेश्चन ऐसा पूछ दिया निम्नलिखित में से, जैसे कोई फिगर दिया और कहेगा कि निम्नलिखित दिया गया चित्र एक मानक पासा है, तो चार के विपरीत कौन सा होगा, तीन के विपरीत कौन सा होगा। तो हमेशा याद रखना मानक पासा की विशेषताएं क्या हैं बच्चों, हमेशा विपरीत सतह का योग सात होता है, ठीक है। अगर क्वेश्चन पूछता है मानक पासा में, देखो ऐसे क्वेश्चन पूछेगा, अगर पासा मानक है तो क्या हो जाएगा, एक के विपरीत छह, दो के विपरीत पांच और तीन के विपरीत चार हो जाएगा, ठीक है। अपने आप में क्योंकि योग उसका क्या होना है, सात होना है, तो ये मानक पासा की विशेषता है। हालांकि क्वेश्चन ऐसा आता है नहीं। अब क्वेश्चन जो पेपर में पूछता है, इससे बहुत कम क्वेश्चन पूछता है। टाइप वन लिखो, टाइप क्या लिखोगे, एक, जो पेपर में क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है। इसमें आपको क्या कर देगा बच्चों, एक आध मतलब टाइप वन में क्वेश्चन क्या दे देगा, देखो आपको एक आध फिगर देगा, यानी एक दो डिवाइस की फिगर देगा, पहले फिगर बना लो, ठीक है। सपोज आपको ऐसे एक फिगर दे दिया इसने, इस तरीके से इसने एक डाइस बनाई, ठीक है, यानी अपने आप में एक ये फिगर बना दिया इसने। इसी प्रकार से एक दूसरा बनाया इसने, इस प्रकार से देखो दूसरा इसने ये बना दिया, ठीक है। दो सतह, दो फेज दिखा दी इसने। इसमें लिख दिया इसने पांच तीन और दो, पांच तीन और दो बना दिया, ठीक है। और दूसरे बना दिया छह दो और चार, छह दो और चार। अब आपसे कहा कि आप इससे ऐसे कहेगा, ये फिगर दिया होगा, अब आपसे कोई एक चीज पूछेगा कि इसके विपरीत कौन सा होगा, इस तरीके से क्वेश्चन पूछेगा, ठीक है। तो ये क्वेश्चन जो है बच्चों, इसको क्या बोलते हैं, तो आप इधर लिख लो क्वेश्चन का एक क्या क्वेश्चन रहेगा, इस टाइप से लिखो क्वेश्चन, आगे से लिख दो। यदि किसी पासा के दो स्थितियां दी गई हों, दो या दो से अधिक स्थितियां दी गई हैं, लिखो यदि पा, किसी पासा के दो या दो से अधिक स्थितियां दी गई हो तथा उस पासा के किसी समान सतह पर समान अंक तथा समान सतहों के अंक, अंक विपरीत व समान सतह वाले अंक, मतलब ये कह रहा हूं मैं, इसको समझना, इसमें ये क्वेश्चन का टाइप क्या होगा, मतलब इसको आप क्या बोलोगे इस क्वेश्चन को, तो आप सीधे सीधे लिखो यदि किसी पासा की के दो स्थितियों को दिया गया हो, यानी कितनी कंडीशन दे रखी है, दो कंडीशन दे रखी है, दे रखी है दो कंडीशन दी है, तथा उस पासा के किसी समान सतह पर समान अंक हो, पूरा लिखना, दो स्थितियां दी गई हो, क्वेश्चन क्या होगा, दो स्थितियां दी गई हो, ठीक है, दो स्थितियां दी गई हो और समान सतह पर समान अंक हो, समान सतह पर समान अंक, यानी किसी समान सतह, किसी लिख दो, किसी समान सतह पर समान अंक, तब विपरीत पूछेगा, तब किसी एक के विपरीत पूछेगा, तब तब विपरीत क्या होगा, तो यानी किसके विपरीत क्या होगा वाली बात, ठीक है, ऐसा वाला क्वेश्चन होगा। अब देखिए, अब बाई चांस आपके ये क्वेश्चन ये पूछ दिया और आपसे ये कहेगा कि आप इसमें दो के विपरीत ढूंढो, तीन के विपरीत ढूंढो, चार के विपरीत ढूंढो, ये कैसे आप पता करोगे? सबसे बड़ी बात यह है, यानी मिसिंग वाला जो होगा इसके विपरीत कैसे आप लोग ढूंढोगे। अब देखो बच्चों, इसको कैसे पकड़ना है। अब आपको सीधा सीधा पता है कि समान सतह पे समान दे रखा है, दो के पीछे दो, मतलब दो, आपने देख लिया कि दो स्थितियां दी है, किसी समान सतह पर समान अंक है, दो यहां पे भी ऊपर वाले में है, यहां भी ऊपर ऊपर वाले में क्या दे रखा है अपने आप में दो दे रखा है। अब सबसे बड़ी चीज आती है बच्चों की, ये कब ऐसा केस कभी भी होगा जब समान जगह पर समान दिया है, तो इसका सीधा सीधा मतलब है इनके जो विपरीत होगा, पांच के विपरीत छह होगा, तीन के विपरीत चार होगा, और जो बचेगा उसके विपरीत जो अंक मिसिंग होगा वही होगा। तो इसमें कैसे बनाते हैं देखो, जब समान जगह पे समान दिया होगा और सेम अंक दिया होगा, देखो पूरा लिखा है, दो स्थितियां दी गई हो, एक कंडीशन ए होगी ये और कंडीशन बी होगी, ठीक है, किसी समान सतह पर समान अंक, देखो दो है दो और समान सतह यानी ऊपर वाली सतह पे ऊपर वाली, ये कंडीशन बैठ गई, तब विपरीत क्या होगा किसी, तब किसके विपरीत क्या होगा, लिखो तब किसके विपरीत क्या होगा, किसके विपरीत क्या होगा ये हमें पता करना है। तो आपको पता चल गया। अब सबसे पहले समान वाला लिखो, दो के पीछे तो इसने दो दो को दे रखा है, ठीक है। अब देखो पांच के विपरीत हो जाएगा बच्चों छह, और छह तीन के विपरीत हो जाएगा चार, तीन के विपरीत हो जाएगा चार। और अब आपसे पूछेगा कि दो के विपरीत क्या होगा, दो के विपरीत जो, जो मिसिंग है बताओ, पासे में क्या क्या होता है, एक होता है, दो होता है, दो आ गया, तीन होता है आ गया, चार होता है, चार आ गया, पांच आ गया, छह, तो दो के विपरीत अपने आप में क्या होगा, एक होगा, क्योंकि मिसिंग वही था इसमें, तो दो के विपरीत अपने आप में क्या होगा। ये क्वेश्चन भी बहुत कम आता है, ठीक है। जो अल्टीमेट वाला क्वेश्चन आता है, अब आप समझ गए ना इस टाइप का क्वेश्चन, अगर यहाँ पे इसको मिटा दो, अगर ऐसे क्वेश्चन ना पूछे, ऐसे कर दे, देखो ऐसे कर दे, ठीक है, इस टाइप से कर दे। अब यहाँ लिख दिया ऐसे, सपोज यहाँ छह लिख दिया, यहाँ भी छह लिख दिया, और यहाँ कुछ भी लिख दो, पांच तीन, यहाँ एक, यहाँ चार लिख दिया, ठीक है। अब आपसे पूछेगा कि छह के विपरीत कौन सा होगा, आपने दिमाग लगाया, आपने कहा यार समान जगह पे, सर ने बताया था दो स्थितियां दी गई हो ए और बी, किसी समान सतह पर समान अंक दिखाया गया हो, यहां भी ये दिखा रखा है, ये समान जगह पे है, देखो तो छह को छह के साथ दिखा रखा है, तो सर ने क्या कहा था, जो हर तब विपरीत पूछेगा तो इसका मतलब होगा समान वाले समान के विपरीत होंगे, तीन के विपरीत हो जाएगा इसमें पांच और एक के विपरीत हो जाएगा चार हो जाएगा, तो छह के विपरीत क्या बचा बच्चों, जो छूटा अपने आप में दो, तो छह के विपरीत जो छूटा है दो हो जाएगा, ठीक है। इससे भी बहुत रेयरली क्वेश्चन आता है, लेकिन अल्टीमेट जो अब क्वेश्चन आएगा वो मैं बताता हूं, जो पासा से क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। ये वाला क्वेश्चन भी बहुत कम आता है, मोस्ट इंपोर्टेंट टाइप कर देना, इसी से क्वेश्चन आता है, टाइप कर देना इसको, ठीक है, टाइप टू कर देना जिससे क्वेश्चन आता है पेपर में, ठीक है। इसको आप लोग लिखो, सार्वभौमिक नियम बोलते हैं इसको, यूनिवर्सल लॉ, पासे का सार्वभौमिक नियम, सार्वभौमिक नियम बोलते हैं, ठीक है, यूनिवर्सल लॉ बोलते हैं इसको। इसमें क्या होगा, इसमें नियम जो ये जो सार्वभौमिक नियम है ये साधारण और मानक दोनों में लागू होता है, या और दो तीन चार कितने भी कंडीशन दी होगी, ठीक है। ये लागू कहाँ होगा, देखो ऐसे देखो, ये नियम कहाँ लागू होगा, दोनों साधारण प्लस मानक पासा में, दोनों में, ठीक है, साधारण प्लस मानक पासा में। और कितने जो फेज, मतलब पासा के ऐसे लिखो, पासा पासा जो होगा कितने भी हो सकते हैं, कितने भी आकृतियां, कितने भी आकृतियां, अर्थात दो तीन चार कुछ भी होगा, कितनी भी आकृतियां दी हो तो ये सार्वभौमिक नियम पासे का लगेगा। अब इसको बनता कैसे, इसमें क्वेश्चन क्या होता है मैं आपको बताता हूं, ठीक है। इसमें क्या पूछता है, विपरीत क्या होगा, क्वेश्चन क्या पूछेगा, विपरीत क्या होगा, क्वेश्चन ऐसे पूछेगा और इसी से क्वेश्चन आएगा, ठीक है। जैसे कोई कंडीशन दी होगी और पूछेगा कि इसके विपरीत क्या होगा, सार्वभौमिक नियम के तहत कैसे बनता है। देखो अब मैं आपको चार अपने आप में एक कंडीशन बना के दिखाता हूं और ये क्वेश्चन बना के ही बनता है, वरना नहीं, ठीक है। आप चार क्या बनाओगे, सबसे पहले फेज बनाओगे, ठीक है। सबको चार फेज बना दी मैंने, उसकी किसकी, डाइस की, एक ये बनी, एक फेज ये बन गया, ठीक है। एक और बना दो इसी तरीके से, दूसरा ये बन गया, ठीक है, टेढ़ा मेढ़ा जैसा भी होता है ऐसे ही बना दो। तीसरा एक और बनाओ, सार्वभौमिक नियम बोलते हैं इसको, ठीक है। एक और बना दो फोर्थ, ये बनी, ठीक है, चार। अब इसमें कुछ ना कुछ लिखा होगा, जैसे इसमें एक पांच तीन लिखा है, सपोज एक पांच और तीन लिख दिया। दूसरे में लिखो चार तीन पांच, क्या लिखो, चार तीन और पांच, ठीक है। नेक्स्ट में आप लोग लिखोगे तीन चार दो और तीन दो एक, तीन चार दो लिखो, तीन चार दो और तीन दो एक, तीन दो एक। ये चार कंडीशन दी होंगी इस तरीके से पेपर में, और आपसे ये पूछेगा दिए गए पासे में मतलब किसी के विपरीत क्या होगा, कुछ भी पूछ सकता है, कोई भी मतलब आपसे पूछ सकता है कि किसके विपरीत क्या होगा, हो सकता है तीन के विपरीत, चार के विपरीत, आपसे पूछेगा विपरीत क्या, जो भी पूछता है आपसे, ठीक है, किसके विपरीत क्या होगा, ऐसे कुछ क्वेश्चन पूछेगा। अब आपने क्या करना है, सार्वभौमिक नियम का करना है। सबसे पहला स्टेप वन क्या करना है, इसमें सबसे पहले आपको याद रखना है स्टेप वन लिखो, इसके सॉल्यूशन में स्टेप वन। सबसे पहले आपको क्या करना है, कोई ऐसे दो पासे पकड़ने हैं बच्चों जो जिसमें केवल एक ही अंक समान हो, वो चाहे किसी भी पोजीशन पे हो, जैसे ए है, बी है, सी और डी, ठीक है। तो स्टेप वन में क्या करना है, कोई दो पासे पकड़ो जिसमें केवल एक अंक क्या है कॉमन है, वो किसी भी पोजीशन पे हो सकता है, ठीक है। तो क्या करोगे, कोई दो पासे सेलेक्ट जिसमें केवल एक अंक कॉमन हो, जिसमें केवल एक अंक, दो नहीं होनी चाहिए उसमें, केवल एक अंक समान हो, ठीक है। सबसे पहले ये करोगे, अब पकड़ो फिर एक दो तीन चार पकड़े ना, अब पकड़ो एक पांच तीन, पहला पासा में कोई दिख रहा है आपको कॉमन वाला जिसमें एक ही कॉमन हो। दूसरा देखो तीन पांच तीन पांच, ये नहीं पकड़ सकते हो, तीन चार दो एक, ये सिर्फ यहाँ एक तीन है, यहाँ भी एक तीन है, बाकी कोई कॉमन नहीं है। और लास्ट वाला भी देखो तीन एक दो तीन एक, ये दोनों दो दो कॉमन है, यहाँ तीन एक आ गया, यहाँ तीन एक आ गया, ये नहीं पकड़ सकते हो। यहाँ तीन और पांच है, यहाँ भी तीन और पांच है, ये भी नहीं पकड़ सकते हो। सिर्फ और सिर्फ पहला और तीसरा ऐसा है जहां सिर्फ एक कॉमन वो है तीन, तो पहला और आपने तीसरा पकड़ लिया, ठीक है। फर्स्ट में पहला और तीसरा पकड़ लिया। तो आप क्या करोगे स्टेप टू में, स्टेप टू में, स्टेप टू में क्या कर दोगे, क्लॉकवाइज, कॉमन अंक से क्लॉकवाइज घुमा दोगे। तो लिखो कॉमन अंक से क्लॉकवाइज घुमा देंगे, लिखो लिखो कॉमन अंक से क्लॉकवाइज, कॉमन अंक से क्लॉकवाइज, यानी जैसे घड़ी चलती है, ठीक है, क्लॉकवाइज लिख देंगे, बस इतना ही करना है, यही आंसर हो गया, ठीक है। अब देखो आपने क्या करा, पहले पकड़ा कॉमन वाला, ये था। अब आपने कहा कि कॉमन अंक से क्लॉकवाइज लिख देंगे, कॉमन कौन सा है तीन, और घड़ी कैसे चलती है, ऐसे चलती, इस तरीके से लिख देंगे। तो लिखो तीन एक पांच लिख दो एक लाइन में, तीन एक पांच। दूसरा कॉमन कौन सा था, ये सी वाला था ना, ये ये वाला था, तीन चार दो, क्लॉक ऐसे घूमते ना, ये तीन चार दो लिख दो, तीन चार दो हो तो गया। फिर ये चार के विपरीत एक होगा, पांच के विपरीत दो होगा, और जो बचा वो तो तीन के विपरीत कौन सा हो जाएगा बच्चों, छह हो जाएगा, क्योंकि छह क्योंकि एक आ गया, दो आ गया, चार आ गया, पांच आ गया, तीन आ गया, तीन के विपरीत कौन सा हो जाएगा, छह हो जाएगा। बस इतना ही करना है बच्चों, इसके अलावा कुछ भी नहीं करना है। आपको कॉमन वाला पकड़ना है, आपको ये देखना है कि इसके इसमें कौन से ऐसे डिवाइस हैं, दो भले ही तीन ही फिगर दो, आपको ऐसी चीज पकड़नी स्टेप वन में कि सबसे पहले एक अंक जिसमें समान हो, आपने समान वाला अंक पकड़ दिया, उसके बाद उस समान वाले दो डिवाइस पकड़े, समान वाले से क्लॉकवाइज चला दिया, एक एक करके उसी क्रम पे लिखना है। ऐसा नहीं कि ये वाला पकड़ा एक पांच तीन लिख दो, ऐसा नहीं, शुरुआत वहीं से करोगे जहां से कॉमन होगा। देखो तीन एक पांच, तीन चार दो, ये तीन चार दो, तो ये एक के पीछे चार हो गया, पांच के पीछे दो हो गया, तो तीन के पीछे जो बचा कौन होता है, छह बचा, एक दो तीन चार पांच छह ही तो होते हैं ना पासे में। इस तरीके से वाला क्वेश्चन अपने आप में बनता है, बहुत आसान क्वेश्चन है। और इसमें हो सकता है कि ए बी सी डी लिख दे या कोई चित्र बना दे, कोई फिगर बना दे, आपको एग्जैक्टली यही करना है, ठीक है। और लास्ट जो टाइप आता है बच्चों वो सबसे आसान है, वो भी अंतिम टाइप लिखो। मैं एक ही क्वेश्चन कराऊंगा क्योंकि इतना टाइम है नहीं, प्रैक्टिस आप खुद करना पासे की, आप इसी क्वेश्चन के दो तीन मेथड सीख के जाओगे तो आपको आ जाएगा, ठीक है। टाइप फोर, टाइप थर्ड, ठीक है। हाँ, अगर आपको ये लगता है कि नहीं सर आप भी आप इसके क्वेश्चन की प्रैक्टिस भी करा दो कहोगे तो मैं प्रैक्टिस करा दूंगा, लेकिन मुझे लगता है नहीं कि बच्चों प्रैक्टिस करने लायक कुछ है पासे में, ठीक है। वो जो ये यूनिवर्सल लॉ वाला है ना, आपको क्या करना है, दो पासे पकड़ने फिगर में से जिसमें एक ही कॉमन अंक होना चाहिए, उसके बाद उसको क्लॉकवाइज लिख देना ऊपर नीचे, तो एक दूसरे के विपरीत होते हैं वो, ठीक है। टाइप थर्ड होता है बच्चों ओपन डाइस के लिए, ओपन डाइस लिखो, ओपन डाइस के क्वेश्चन यहाँ से बनते हैं। ओपन डाइस का क्वेश्चन कैसे बनता है बच्चों, ये सबसे पहले आपने समझना है। इसमें क्या होता है देखो, ओपन डाइस में इसमें दो तरीके से क्वेश्चन पूछ सकता है। एक तो पूछेगा कि विपरीत कौन सा है, दूसरा पूछेगा ओपन डाइस को अगर हम खोलें तो कौन सा पासा बनेगा। दो टाइप से क्वेश्चन आते हैं। एक तो देखो इससे टाइप क्या होगा, ये पूछेगा विपरीत कौन सा है, यानी किसके विपरीत कौन सा है। दूसरा पूछेगा पासा कौन से रूप का बनेगा, पासा कौन से रूप में बनेगा, ठीक है। चार ऑप्शन देगा, रूप का होगा, ऐसा क्वेश्चन पूछेगा। अब बताता हूं ओपन डाइस क्या होता है। देखो ऐसा कुछ दिया होगा, जैसे आपको ये दे दिया, इस तरीके से दे दिया, ठीक है, और यहां से इसने क्या कर दिया, एक लाइन ये डाल दी, एक ये डाल दी, एक दो तीन, और सपोज एक ये डाल दिया, कितना हो गया, एक दो तीन चार, एक नीचे करके इस तरीके से ये हो गया और ये हो गया इस तरीके से, ठीक है बच्चों, ऐसा कुछ दे देगा। और यहाँ सपोज लिख देगा एक दो तीन चार पाँच, ऐसे लिख देगा, एक दो तीन चार पाँच छः, ऐसा कुछ बना देगा और आपसे पूछ देगा कि किसके विपरीत में क्या होगा। तो हमेशा याद रखना, जब कभी भी इस प्रकार की डिवाइस होती है, इस तरीके की चीज होती है, या आपसे ऐसे पूछ देगा, ये ऐसे दे देगा दो डब्बे, एक डब्बा यहां दे देगा और एक से नीचे दे देगा, ऐसे क्वेश्चन ये ऐसे कुछ दे देगा ये। अब आपसे कहेगा विपरीत कौन सा है, जैसे आपने A B C D E F कर दिया है, ये ये विपरीत पूछ देगा या कुछ भी पूछता है। तो हमेशा ऐसे वाले जो फिगर होते हैं इसमें विपरीत एक छोड़ के होता है और एक लाइन में एक ही होगा, ठीक है। जैसे आप एक छोड़ के, एक छोड़ के मतलब एक के विपरीत कौन होगा, तीन होगा, ठीक है, ये ऐसे छोड़ के होगा। तो एक के विपरीत कौन सा हो जाएगा, इस वाले में देखना तीन होगा, एक के विपरीत कौन सा होगा बच्चों, तीन होगा, ठीक है। दूसरा दो के विपरीत कौन सा होगा, एक छोड़ के बताओ, चार होगा। दो के विपरीत कौन सा होगा, चार होगा। तो ये आगे तो बचे कौन से, छह और पांच हो गए, तो छह के विपरीत कौन सा हो जाएगा, पांच हो गया। लेकिन एक ही लाइन में होना चाहिए, ठीक है, तब छोड़ोगे। अब देखो यहाँ पे, अब यहाँ पे बात आती है, अब ये वाले में फिगर में देखो, एक छोड़ो, ए के विपरीत कौन सा हो जाएगा, सी हो जाएगा, ए के विपरीत कौन सा हो जाएगा, सी हो जाएगा, ठीक है। अब आता है बी के विपरीत कौन सा होगा ना, यहां से सीधे यहां मत चले जाना, आप पहले एक लाइन को सॉल्व करो। डी के विपरीत देखो कौन सा होगा, एफ होगा, ठीक है, डी के विपरीत कौन सा होगा, एफ होगा। तो बचा कौन सा, बी और ई बचा, तो बी के विपरीत कौन सा हो जाएगा, ई। इस तरीके से अगर कोई क्वेश्चन पूछता है तो हमेशा याद रखना एक छोड़ के हमने फिगर में बनाना है और एक लाइन में होना चाहिए। अब पता लगा आपने ए को सी कर दिया, बी को यहां छोड़ के डी कर दिया, ऐसा नहीं, पहले एक लाइन सॉल्व करो, खुद ही बच जाएगा आपका जो लास्ट फिगर आपका बचने वाला होगा, ठीक है। इसी तरीके से सपोज मैं कोई और फिगर बना देता हूं, एक फिगर और बना देता हूं, ठीक है। आप देखना विपरीत वाला कौन सा होता है, ये ओपन डाइस बोलते हैं इसमें, ठीक है। एक फिगर सपोज मैंने ऐसे बना दिया, देखो ये कर दिया, एक दो तीन चार डब्बे बना दो इसमें, एक डब्बा दो तीन चार, ठीक है। और एक डब्बा हमने सपोज यहाँ पे बना दिया, कहाँ, इधर बना दिया, और एक डब्बा हमने लास्ट में बना दिया। अब इधर लिख दिया इसने कुछ भी, चार एक पाँच छः कुछ भी लिख दिया, चार एक पाँच छः दो तीन। अब आपसे कहा किसके विपरीत क्या होगा, तो आप खुद बताओ, एक छोड़ के, ठीक है, एक छोड़ो, चार के बाद एक छोड़ोगे तो छह, चार के विपरीत क्या आ जाएगा बच्चों, छह आ जाएगा। पेपर में पूछेगा, ठीक है। इसी लाइन में एक के विपरीत क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा। बचा कौन सा, पांच और तीन, तो पांच के विपरीत कौन सा हो जाएगा, तीन हो जाएगा, ठीक है। ये तो आप कर लोगे, लेकिन बच्चों कभी कभी क्या करता है, फिगर में आपको क्वेश्चन ऐसे देगा, ऐसे देगा और यहां चार फिगर बना देगा और कहेगा कि इसका जो डाइस है ये वाला टाइप टू पासा कौन सा रूप लेगा, ठीक है। यहां इसने क्या किया, ऐसे बना देगा, जैसे आपको ये दे रखा है ना, आपको यहां चार ऑप्शन दे देगा ऐसे, एक फिगर ये बना देगा, कुछ नहीं है, ये बहुत इजी चीज है, ठीक है। दूसरा फिगर इसने ऐसे बना दिया, तीसरा फिगर इसने ऐसे बना दिया एंड फोर्थ फिगर इसने ऐसे बना दिया, ठीक है। और आपसे क्या करेगा, यहां वैल्यू लिख देगा इस तरीके से, कुछ भी लिख देगा और कहेगा इस पासे को खोलेंगे तो रियल जो फिगर बनेगा, जो चित्र बनेगा बच्चों हमारा, वो कैसा बनेगा, ऐसे क्वेश्चन पूछ देगा। जैसे अगर सपोज मैं इसको ये चलो ये हटा देता हूं, ठीक है, इसमें कुछ और लिख देता हूं मैं, इसके बदले इसकी जगह मैं कुछ और लिख देता हूं। यानी मैंने एक सपोज ऐसा बना दिया, ऐसे बना दिया, देखो एक फिगर बनाया मैंने, वो बना दिया मैंने ऐसे, इसमें इसमें चार लाइन डाल दो, तो ये डाला और एक लास्ट वाले में बना दो, एक सेकंड वाले में ये ये बना दिया, ठीक है। इसमें लिखो D D A F C E और बी लिख दिया, ठीक है। और आपसे कहेगा इस पास, इसको अगर पासे के रूप में खोला जाए तो निम्नलिखित में से कौन सा पासा बैठेगा, ऐसा क्वेश्चन पूछेगा, ठीक है। ये लास्ट टाइप का क्वेश्चन है। अब ऑप्शन दे देगा, जैसे पहले में ए सी बी लिख दिया, पहले में क्या लिख दिया, ए सी बी लिख दिया, ठीक है। सेकंड वाले में अगर आपसे ऑप्शन लिख दिया कि एफ बी ए, क्या लिख दिया, एफ बी ए, ठीक है, एफ बी और ए। इसी तरीके से थर्ड वाले में लिख दिया इसने बी सी ई, क्या लिख दिया, बी सी ई, ठीक है, बी सी एंड ई। और फोर्थ वाले में अगर आपका लिख देता है एफ डी और ए, ये ऑप्शन दिए होंगे, ठीक है, एफ डी और ए, ऐसे क्वेश्चन पूछेगा, कहेगा इसको अब इसको कैसे करना है आपको, सिंपल सी बात है, बहुत ईजी है, ठीक है। अब आप क्या करोगे, पहले पहला तो क्वेश्चन कौन सा है, विपरीत कौन सा, आप इसमें भी विपरीत निकाल दोगे। सबसे पहला काम होना चाहिए विपरीत कौन सा है, आप तुरंत विपरीत निकाल दो। विपरीत देखो, एक छोड़ के डी के बगल में कौन सा होगा, विपरीत में डी के बगल में विपरीत एफ होगा, अपोजिट। ए के अपोजिट कौन सा होगा, सी होगा।
ए के अपोजिट सी, तो बचा कौन सा, बी और ई बचा। बी के अपोजिट कौन सा होगा, ई होगा। बस इतना ही करना है। जैसे ही आपने अपोजिट निकाला तो किसी भी फिगर में अपोजिट अगल बगल नहीं आने चाहिए, वही आंसर होगा। जिस फिगर में अपोजिट वाले अगल बगल ना आए, जैसे इसके बगल में ये, इसके बगल में, तो वो वही आंसर होगा। देखो पहला देखो, डी के अपोजिट एफ होना चाहिए, कहीं डी के बगल में एफ तो नहीं आया, चेक करो, डी के बगल में एफ, डी के बगल में एफ आ गया, तो ये फिगर हो ही नहीं सकता है। ए के पीछे सी होना चाहिए अपोजिट में, लेकिन कहीं ए के अपोजिट में होना चाहिए, कहीं बगल में तो नहीं आया, ए के अपोजिट में सी आ गया, नहीं हो सकता है, ए के अपोजिट मतलब ए के बगल में सी आए जबकि अपोजिट होना चाहिए। बी के अपोजिट ई होना चाहिए, कहीं बगल में तो नहीं आया, बी के अपोजिट ई, बी के अपोजिट ई आया है, तो बचा कौन सा, ये वाला फिगर बना है, ठीक है। तो इसका आंसर ये हो जाएगा। इतना ही है पासा बच्चों, ये एक दो क्वेश्चन, दो तीन क्वेश्चन प्रैक्टिस करना कुछ भी नहीं है। और इसमें जो क्वेश्चन आएगा मैं आपको बताता हूँ, या तो ये क्वेश्चन आएगा जो मैंने आपको बता रखा है, ये ये ओपन डाइस वाला, ये नहीं आएगा तो सार्वभौमिक वाला जो मैंने आपको बताया था उसमें कुछ नहीं करना है। उसमें पहले दो डिवाइस पकड़नी है आपकी, जिसमें सिर्फ एक कॉमन हो, वो कहीं पे भी हो सकता है कॉमन, उनकी पोजिशन अगल बगल कहीं भी हो सकती है। जैसे पहला टाइप बताया उसमें तो क्या था, कॉमन एक ही जगह पे होना चाहिए, अंक भी एक ही होना चाहिए। दूसरा बताया कॉमन हो लेकिन एक ही अंक कॉमन हो और उसकी पोजीशन कुछ भी हो, वहां से क्लॉकवाइज घुमा देना, एक दूसरे के विपरीत होंगे। तीसरा टाइप आपका ये हो गया, ठीक है। प्रैक्टिस करना, फिर मिलता है अगले सेशन में, अपना ध्यान रखिएगा। Thank you.